Hello friends, welcome to my YouTube channel. Friends, आज हम डिस्कस करने वाले हैं ctet और टेट के एग्जाम के दृष्टिकोण से संविधान से related most important questions के विषय में। यानी कि आपके टेट के एग्जाम में जो पर्यावरण के अध्ययन के अंतर्गत क्वेश्चंस भारत के संविधान से related हैं, उसको, उसका पूरा संग्रह आपको इस वीडियो में मिल जाएगा। सो फ्रेंड्स, यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस करिए, जिससे कि आगे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, भारत के किस प्रांत में सर्वप्रथम साम्यवादी सरकार की स्थापना हुई? आपके ऑप्शन हैं तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, केरल, पश्चिम बंगाल। तो इसमें से आपको बताना है कि भारत के किस प्रांत में या किस राज्य में सर्वप्रथम साम्यवादी सरकार की स्थापना हुई थी। आपके पास चार ऑप्शन है, इसमें से आपका ऑप्शन सही होता है option number C, Kerala. Next question है, निम्न में से कौन एक रिट न्यायालय में कार्यवाही लंबित होने की दशा में लागू की जाती है? आपके ऑप्शन है परमादेश, उत्प्रेक्षा, प्रतिषेध, अधिकारी पृच्छा। तो इसमें से आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर सी, प्रतिषेध। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान की प्रस्तावना में पंथ निरपेक्ष शब्द जोड़ा गया है। पच्चीसवें संशोधन द्वारा, बयालीसवें संशोधन द्वारा, चवालीसवें संशोधन द्वारा, बावनवें संशोधन द्वारा। तो इसमें आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर बी, बयालीसवें संशोधन द्वारा। यानी कि संविधान में की प्रस्तावना में जो पंथ निरपेक्ष शब्द जोड़ा गया है वो बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा जोड़ा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस समिति में राज्यसभा का प्रतिनिधित्व नहीं होता है? आपके ऑप्शन है लोक लेखा समिति, आकलन समिति, सार्वजनिक उपक्रमों की समिति, सरकार की आश्वासन समिति। तो इसमें आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर बी, आकलन समिति। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पंचायतों एवं नगर पालिकाओं के स्थानीय प्रशासन को संवैधानिक दर्जा कब दिया गया? आपके ऑप्शन है सन उन्नीस सौ इक्यानवे, सन उन्नीस सौ पचपन, सन दो हज़ार, सन उन्नीस सौ तिरानवे। तो इसमें आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर डी, सन उन्नीस सौ तिरानवे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वित्त आयोग का गठन किस अनुच्छेद में है? अनुच्छेद 270, अनुच्छेद 280, अनुच्छेद 290, अनुच्छेद 300। तो वित्त आयोग के गठन से संबंधित अनुच्छेद है अनुच्छेद 290, यानी कि ऑप्शन नंबर सी आपका सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपको इसमें सुमेलित करना है।
तो इसमें आप अनुच्छेद को, उस अनुच्छेद में क्या दिया गया है इससे आपको रिलेट करना है। तो अनुच्छेद चौदह आपका संबंधित है, अनुच्छेद चौदह आपका संबंधित है समता के अधिकार से। अनुच्छेद छत्तीस आपका संबंधित है नीति निदेशक तत्व से। और अनुच्छेद चौहत्तर आपका संबंधित है, अनुच्छेद चौहत्तर आपका संबंधित है, ये आपका हो जाएगा मंत्री परिषद से। और अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ है संशोधन प्रक्रिया से। ठीक है, तो इस हिसाब से आपका ऑप्शन बना तीन चार दो एक, तीन चार दो एक, तीन चार यानी कि ऑप्शन नंबर डी। तीन चार तो सही है लेकिन एक दो ये गलत है, यहाँ पे, यहाँ पे हो जाएगा दो एक। ठीक है, option number D. Next question है, प्रोटेम स्पीकर का कर्तव्य होता है स्पीकर की अनुपस्थिति में सदन की कार्यवाही का संचालन करना, सदस्यों को शपथ दिलाना, स्थानापन्न रूप से स्पीकर का कार्य करना तथा जब स्पीकर के चुनाव की संभावना न हो केवल सदस्यों के चयन प्रमाण पत्रों को चेक करना ही वह सही है। तो इसमें आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर बी, सदस्यों को शपथ दिलाना, यह प्रोटेम स्पीकर का कर्तव्य होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि पंचायत भंग होती है तो किस अवधि के अंदर निर्वाचन होंगे? तो आपके ऑप्शन है एक माह, एक वर्ष, तीन माह, छः माह। तो आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर डी, छः माह। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से भारत में पहला नगर निगम कहाँ स्थापित हुआ था? आपके ऑप्शन है कलकत्ता, मद्रास, बम्बई, दिल्ली। तो इसमें आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर बी, मद्रास, यानी कि चेन्नई में पहला नगर निगम स्थापित हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मंत्रिमंडल में कुल मंत्रियों की संख्या प्रधानमंत्री को सम्मिलित करते हुए लोकसभा के सदस्यों की कुल संख्या के पंद्रह प्रतिशत से अधिक नहीं होगी। यह संविधान संशोधन कौन सा है? आपको ये बताना है ये कौन सा संविधान संशोधन है। आपके पास ऑप्शन है नब्बेवां संविधान संशोधन, तिरानवा, बानवा, इक्यानवा। तो इसमें आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर डी, इक्यानवा संविधान संशोधन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में राष्ट्रीय जल संसाधन परिषद का अध्यक्ष कौन होता है? आपके ऑप्शन है प्रधानमंत्री, जल संसाधन मंत्री, पर्यावरण मंत्री, विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी मंत्री। तो इसमें आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर ए, प्रधानमंत्री। नेक्स्ट क्वेश्चन है, परमाणविक ऊर्जा विभाग किसके अधीन होता है? प्रधानमंत्री कार्यालय के, मंत्रिमंडल सचिवालय, विद्युत मंत्रालय, विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी। तो इसमें आपको सही ऑप्शन बताना है। तो इसमें आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर ए, प्रधानमंत्री कार्यालय। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सरकारिया आयोग गठित हुआ था जो निम्न समीक्षा करने के लिए राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री के मध्य संबंधों को, विधायिका और कार्यपालिका के संबंध मध्य संबंधों को, कार्यपालिका और न्यायपालिका के मध्य संबंधों को, संघ और राज्यों के मध्य संबंधों को। तो इसमें आपको सही ऑप्शन बताना है। तो इसमें आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर डी, संघ और राज्यों के मध्य संबंधों को। यानी कि संघ और राज्यों के मध्य जो संबंध थे उनको, उनकी समीक्षा के लिए सरकारिया आयोग का गठन किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान का कौन सा भाग संविधान की आत्मा कहलाता है? आपके ऑप्शन है मूल अधिकार, राज्य की नीति के निदेशक तत्व, उद्देशिका, संवैधानिक उपचारों का अधिकार। तो इसमें आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर सी, उद्देशिका। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हम न्यायिक पुनरावलोकन की व्यवस्था रखते हैं केवल भारत में, केवल यूके में, भारत और यूएसए दोनों में, केवल यूएसए में। तो इसमें आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर सी, भारत और यूएसए दोनों में। जो न्यायिक पुनरावलोकन की व्यवस्था है वो यूएसए के संविधान से ली गई है, इसलिए भारतीय और यूएसए दोनों के संविधान में इसका वर्णन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का सर्वोच्च न्यायालय एक अभिलेख न्यायालय है, इसका आशय है इसे अपने सभी निर्णयों का अभिलेख रखना होता है, इसके सभी निर्णयों का साक्ष्यात्मक मूल्य होता है और इस पर किसी भी न्यायालय से प्रश्न चिन्ह नहीं लगाया जा सकता। इसके निर्णयों के विरुद्ध कोई अपील नहीं की जा सकती। इसे अपनी अवमानना करने वालों को दंडित करने की शक्ति है। तो इसमें आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर डी, इसे अपनी अवमानना करने वालों को दंडित करने की शक्ति प्राप्त है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत राष्ट्रपति को अधिकार है कि वह किसी बिल पर अपनी सहमति रोक दे? यानी कि किस अनुच्छेद के तहत वह किसी बिल को रोक सकता है? तो आपका ऑप्शन है अनुच्छेद 111, अनुच्छेद 109, अनुच्छेद 108, अनुच्छेद 63। तो आपका ऑप्शन इसमें सही होता है ऑप्शन नंबर ए, अनुच्छेद 111।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, दल बदल निरोधक अधिनियम जिस तिथि को पारित हुआ वह कौन सी थी? यानी कि दल बदल निरोधक अधिनियम कब पारित हुआ? सत्रह जनवरी उन्नीस सौ पचासी, इक्कीस अप्रैल उन्नीस सौ पचासी, पंद्रह फरवरी उन्नीस सौ पचासी, तीस मार्च उन्नीस सौ पचासी। तो इसमें आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर सी, पंद्रह फरवरी उन्नीस सौ पचासी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान के प्रथम अनुच्छेद के अनुसार भारत है राज्यों का समूह, राज्यों का फेडरेशन, राज्यों का यूनियन, राज्यों का कन्फेडरेशन। तो इसमें आपका कौन सा ऑप्शन सही है ये आपको बताना है। तो आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर सी, राज्यों का यूनियन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय विकास परिषद का गठन जिस तिथि को हुआ था वह थी छः अगस्त उन्नीस सौ बावन, सोलह अगस्त उन्नीस सौ पचास, सोलह अगस्त उन्नीस सौ पचास, एक अप्रैल उन्नीस सौ इक्यावन। तो इसमें आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर ए, छः अगस्त उन्नीस सौ बावन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोक सेवा आयोग की स्थापना किस अधिनियम से हुई? वह एक्ट है। यानी कि लोक सेवा आयोग की स्थापना कौन से अधिनियम से हुई? इंडियन ऑफ काउंसिल एक्ट अट्ठारह सौ बानवे, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट उन्नीस सौ उन्नीस, काउंसिल एक्ट उन्नीस सौ नौ, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट उन्नीस सौ पैंतीस। तो इसमें आपका ऑप्शन सही होता है option number B, government of India act उन्नीस सौ उन्नीस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह राज्य जहां विधान परिषद नहीं है। आपके ऑप्शन उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, कर्नाटक, राजस्थान। तो इन चार ऑप्शंस में से आपको वो ऑप्शन चुनना है जहां विधान परिषद नहीं है। तो इसमें आपका ऑप्शन सही होता है option number D, Rajasthan. Next question है, भारत में समाचार पत्रों की स्वतंत्रता संविधान के अनुच्छेद उन्नीस एक आ में उपबंधित है, संविधान के अनुच्छेद उन्नीस एक में उपबंधित है, संविधान के अनुच्छेद तीन सौ इकसठ का के द्वारा प्रत्याभूत है या विधि के शासन द्वारा। तो इसमें से आपको करेक्ट आंसर बताना है। तो आपका ऑप्शन इसमें से होता है ऑप्शन नंबर ए, संविधान के अनुच्छेद उन्नीस एक आ में उपबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोकसभा द्वारा पारित धन विधेयक को राज्यसभा को प्राप्त होने के बाद कितने दिनों के भीतर वापस लोकसभा को लौटाना पड़ता है? तो आपके ऑप्शन है पाँच दिन, चौदह दिन, ग्यारह दिन, तीस दिन। तो इसमें आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर बी, चौदह दिन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्र के राज्य संबंध में राज्यों की स्थिति नगरपालिका की तरह होती है। केंद्र तथा राज्य के संबंध में राज्यों की स्थिति नगरपालिका की तरह होती है। एकल नागरिकता, स्वतंत्रता न्याय, स्वतंत्रता न्यायपालिका, वित्तीय रूप से राज्य की केंद्र पर निर्भरता, स्वतंत्र न्यायपालिका। तो इसमें आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर सी, वित्तीय रूप से राज्य की केंद्र पर निर्भरता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डाक द्वारा मतदान को कहते हैं बहुमतदान, गुप्त मतदान, भारित आंदोलन, परोक्ष मतदान। तो इसमें आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर डी, परोक्ष मतदान।
सो फ्रेंड्स, ये था संविधान से related most important questions का वीडियो और इससे आगे भी वीडियो आते रहेंगे। सो फ्रेंड्स, आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिए, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस करिए जिससे कि आगे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे और आप अपनी परीक्षा की तैयारी बेहतर ढंग से कर सकें। Thank you.